हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में करेंगे ICAR exam के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस देखिए, पहला क्वेश्चन आज के सेशन में है, राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति में किसकी सहायता लेता है? तो ये हो जाएगा प्राइम मिनिस्टर की सहायता लेता है या प्रधानमंत्री। अगला है, कौन सी पर्वत श्रेणी भारत के उत्तरी तथा दक्षिणी भागों को अलग करती है? तो ऑप्शन बी विंध्य श्रेणी। नेक्स्ट है, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो ऑप्शन ए कमलजीत संधू। सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश जो है वो कौन सा है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा भारत। केंद्रीय औषधि शोध संस्थान जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन डी लखनऊ में स्थित है। विद्युत मापक यंत्रों में विद्युत ऊर्जा निम्न में से रूपांतरित होती है। तो ऑप्शन बी यांत्रिक ऊर्जा या मैकेनिकल एनर्जी। निम्नलिखित में कौन सा सबसे कठोर पदार्थ है? तो ऑप्शन बी डायमंड या कह सकते हैं हीरा। माचिस उद्योग में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो option option A potassium sulphate. DNA संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? तो ऑप्शन ए कॉर्नबर्ग ने किया था। एथलीट फुट एक रोग है जो निम्न में से किसके द्वारा होता है? ऑप्शन बी कवक के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? कवक के द्वारा। अगला क्वेश्चन है A plus one upon A equal to three, तो A square plus one upon A square का मान क्या होगा? लिख लेते हैं A plus one upon A equal to three. तो हमें वैल्यू बतानी A square plus one upon A square. तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों पक्षों का स्क्वायर कर देते हैं। तो A plus one upon A का whole square is equal to तीन का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा A square plus one upon A square plus two A भी होता है, ए से ए कट जाएगा तो बचेगा टू, तीन का स्क्वायर होता है नौ, तो यहाँ से आ जाएगा A square plus one upon A square is equal to नौ में से दो जाएगा तो आपका कितना बचेगा सात।
आंसर क्या हो जाएगा? Option D is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, A cube plus A square plus two A plus आठ के गुणनखंड क्या होंगे। लिख लेते हैं A cube plus A square plus two A plus आठ के गुणनखंड क्या होंगे। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, ए ए क्यूब प्लस आठ को क्या लिख सकते हैं, दो का होल क्यूब, और आगे वैसे उतार देंगे A square plus two A, इसको ऐसे लिख लिया। अब क्या करेंगे, ये देखिए A cube plus B cube का फार्मूला बन गया, तो ये हो जाएगा ए प्लस बी मतलब ए प्लस टू हो जाएगा, और दूसरे कोष्टक में A square plus B square, B का मान क्या है दो, बी दो का स्क्वायर करेंगे तो आपका आ जाएगा चार, और माइनस ए बी, ए कितना है ए और बी की वैल्यू क्या है टू, मतलब टू ए, ये हो गया। और आगे क्या है plus A plus two A. Okay guys, आगे क्या है गाइस आपका ए स्क्वायर है, सॉरी मैंने ये लिख दिया, ए लिख दिया, A square plus two A, ये हो गया आपका। अब क्या करना है, अब इसको ऐसे लिख लेते हैं सबसे पहले ए प्लस टू, ये एक कोष्टक में, दूसरे कोष्टक में A square plus four minus two A, अब प्लस लगाया, इन दोनों में क्या कॉमन है, ए कॉमन है, तो अंदर क्या बचेगा ए प्लस टू। अब दोनों इधर देखिए क्या क्या कॉमन है, ए प्लस टू, तो दोनों में से ए प्लस टू कॉमन ले लिया। अब क्या बचेगा अंदर, A square plus four minus two A और प्लस ए, तो आपका क्या बचेगा ए प्लस टू, एक कोष्टक में, दूसरे कोष्टक में A square plus four, two A से माइनस के टू ए से ए जाएगा तो आपका कितना बचेगा माइनस का ए, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन ए में आ रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला है two x minus three upon three x plus two is equal to minus का दो बटे तीन, तो एक्स की वैल्यू बतानी है। तो टू एक्स माइनस थ्री बटे three x plus two is equal to का है माइनस का दो बटे तीन, ये है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स का मान आ जाएगा, तो ये हो जाएगा three two x minus three is equal to minus का दो और थ्री एक्स प्लस टू, ये हो जाएगा आपका। तीन का दो में करेंगे तो छः एक्स माइनस छः नौ, तीन तिरका नौ, माइनस टू का थ्री एक्स में करेंगे तो माइनस का छः एक्स प्लस, सॉरी माइनस हो जाएगा क्योंकि minus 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 plus minus होता है, दो का दो में करेंगे तो माइनस का चार। अब छः एक्स उधर जाएगा तो बारह x is equal to minus चार था और प्लस का माइनस का नौ है, उधर जाएगा तो प्लस का नौ हो जाएगा, तो आपका आ जाएगा बारह एक्स इक्वल टू पाँच, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी पाँच बटा बारह। तो option B is right answer. अगला है क्वेश्चन आपका बहुत ही सिंपल सा, निम्न चित्र में कोण ए का मान क्या होगा? तो सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि एक पूरा गोला होता है, ये कितने डिग्री का होता है? 360 डिग्री का। और ऊपर देखिए ये पूरा आधा गोला बन रहा है, तो ये कितने डिग्री का हो जाएगा? 180 डिग्री। ओके, तो इसको जोड़ेंगे और इसको जोड़ देंगे और इसको जोड़ देंगे, वो किसके बराबर हो जाएगा? 180 डिग्री के बराबर। तो ए प्लस पंद्रह degree plus forty five degree plus A plus thirty degree किसके बराबर हो जाएगा? 180 डिग्री के बराबर। ए और ए कितना हो जाएगा? टू ए प्लस पंद्रह में पैंतालीस साठ और साठ में तीस जोड़ेंगे तो नब्बे is equal to एक सौ अस्सी डिग्री। तो टू ए इक्वल टू क्या आ जाएगा? नब्बे, काटेंगे तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी? Forty five degree. Option four. अगला है किसी समचतुर्भुज के तीन कोण दिए हैं आपके, तो चौथे कोण की माप बतानी है। तो समचतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है? तीन सौ, सॉरी, चतुर्भुज के तीन चारों कोणों का योग कितना होता है? एक तीन सौ साठ डिग्री। तीन कोण दिए हैं कितने कितने? एक सौ पाँच प्लस एक सौ बीस प्लस पचहत्तर। चौथा कोण मान लेते हैं डी, किसके बराबर हो जाएगा? तीन सौ साठ डिग्री। अब इसको ऊपर वाले तीन को जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा? तीन सौ प्लस कोण डी इक्वल टू तीन सौ साठ डिग्री। पक्षांतर करेंगे कोण डी इक्वल टू तीन सौ साठ माइनस तीन सौ, तो कोण डी की वैल्यू क्या आ जाएगी? साठ degree. Option B is right answer. अगला है समचतुर्भुज के विकर्ण चार सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर के हैं, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए डी वन पहला विकर्ण है चार सेंटीमीटर, डी टू दूसरा विकर्ण कितना है? छः सेंटीमीटर, तो इसका क्षेत्रफल क्या होता है? तो इसका क्षेत्रफल होता है एक बटे दो into D one into D two. तो एक बटे दो इंटू डी वन है चार, डी टू है छः, दो से चार काटेंगे तो दो, दो का मल्टीप्लाई छः में करेंगे तो बारह, तो ऑप्शन है इज राइट आंसर. अगला सिक्स बाई भुजा वाले घन का आयतन क्या होगा? घन का आयतन होता है भुजा क्यूब, भुजा क्यूब, और भुजा दी हुई है कितनी? छः बाई, तो छः बाई का होल क्यूब मतलब दो सौ बारह, तो सॉरी दो सौ सोलह by cube. Option है इज राइट आंसर. अगला है एक दिन का कितना प्रतिशत चार घंटा तीस मिनट होता है? देखिए एक दिन में होते हैं चौबीस घंटे, और दूसरी कंडीशन क्या है आपकी? चार घंटा और तीस मिनट, इसको लिख सकते हैं साढ़े चार घंटा। तो देखिए गाइस साढ़े चार घंटा को ऊपर रखेंगे, परसेंटेज निकालना है ना, और किससे? एक दिन का या चौबीस घंटे का, तो इसको नीचे रखेंगे और मल्टीप्लाई हंड्रेड करेंगे। तो इसको सॉल्व करने पर आपका आंसर आएगा अठारह point seven five. Option C is right answer. Guys आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.